नमस्कार, मैं करमवीर सारसर, Jai Haryana यूट्यूब चैनल पे मैं आपका स्वागत करता हूँ। मुद्दा है हमारा शिक्षा का मंदिर और एक सबसे बड़ी पहल, टीचर घर घर जाके बच्चों को शिक्षित करते हुए उनका जो रोज़ का काम है, प्रतिदिन जो डेली का काम है, उनको चेक करते हुए और उनसे भी हम बात करेंगे टीचर से कि उनका कैसा क्या बच्चों के साथ व्यवहार है और बच्चे कैसे हैं और कोरोना वायरस जो चल रहा है अभी, तो इसके माध्यम से जो लोगों को एक बहुत बड़ी सीख मिल रही है कि हमें इसे कैसा बचाव करना है, कैसे नहीं करना है, तो सब बातें हम बात करेंगे। एक कोरोना योद्धा है, टीचर भी कोरोना योद्धा है, जो सब लोग को एक शिक्षित करने के मंदिर, शिक्षा का द्वार जो आगे बढ़ाने के सोच, तो बात करेंगे उनसे। सर इसको मैं पकड़ लूँगा। आप घर घर जाके बच्चों को एक शिक्षा दे रहे हो।
हाँ ये देखो शिक्षा तो हम अ, सरकार की कोशिश है कि व्हाट्सएप के माध्यम से ई लर्निंग का जो हमने कॉन्सेप्ट चलाया हुआ है ई लर्निंग कॉन्सेप्ट से हम बच्चों को शिक्षा दे रहे हैं।
जी जी।
जिन बच्चों के पास मोबाइल हैं उनको हम उनके व्हाट्सएप ग्रुप बनाए हुए हैं रोज़ाना हम यू वीडियो बनाकर उनके डालते हैं और उनको डेली के डेली हम होमवर्क देते हैं कि उनको क्या करना है क्या नहीं करना है।
जी।
मैं डॉक्टर योगेंद्र राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय को ओबरा में प्रवक्ता रसायन शास्त्र के पद पर कार्यरत हूँ।
जी सर।
आज मैं यहाँ गांव सलेमपुर में आया हुआ हूँ डोर टू डोर बच्चों का होमवर्क चेक करने के लिए।
जी। जी जी।
जैसा कि आप सबको विदित है कि हम पूरा भारत पूरा विश्व कोरोना महामारी के से ग्रसित है। पढ़ाई सबसे ज़्यादा जो प्रभाव पड़ा है उन लोगों को पड़ा है जो हैंड टू माउथ हैं, रोज़ाना कमाते हैं, रोज़ाना खाते हैं। इसके अलावा दूसरा जो प्रभाव है वो बच्चों पर पड़ा है।
जी।
बच्चे जो है स्कूल के अंदर सबसे ज़्यादा चारों तरफ से बच्चे इकट्ठे होते हैं, तो अभी तक स्कूल खुलने की कोई संभावना नहीं है। तो हरियाणा सरकार ने एक पहल करके बच्चों को घर पर कैसे पढ़ाया जाए, इंटरनेट के माध्यम से टेक्नोलॉजी का यूज़ करके ई लर्निंग कॉन्सेप्ट के माध्यम से बच्चों के घर पर पढ़ाई चल रही है। रोज़ाना जिन बच्चों के घर पर मल्टीमीडिया फ़ोन हैं, इंटरनेट का जो यूज़ करते हैं, व्हाट्सएप के माध्यम से उनके रोज़ाना उनके घर पर होमवर्क भेजा जा रहा है और उस होमवर्क हर एक अध्यापक अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट लेकर होमवर्क भेज रहा है। तो हम आ, आज इस गांव में इसलिए पहुंचे हैं कि जिस माध्यम से हम बच्चों को इंटरनेट के माध्यम से पढ़ा रहे हैं कि वास्तव में बच्चे वो काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, उन बच्चे कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं, परंतु कुछ बच्चे ऐसे हैं जो अभी ई लर्निंग के माध्यम से नहीं जुड़े हैं, उनको मोटिवेट करने के लिए और जो काम कर रहे हैं उन बच्चों को काम चेक करने के लिए उनको कैसे काम करना है, इस वैश्विक महामारी के दौरान कम से कम हम अपना कैसे पढ़ाई करें, घर पर रह कर के कैसे पढ़ाई करें, उनको मोटिवेट कर रहे हैं। थोड़ा सा हमारे ग्रामीण परिवेश में क्या है कि बहुत से लोगों के पास टीवी भी नहीं है, मल्टीमीडिया फ़ोन भी नहीं है, तो उन उन बच्चों की पढ़ाई कैसे करें कि जिनके घर में फ़ोन नहीं है, इसके लिए उनको थोड़ा सा प्रेरित किया जा रहा है कि उनको बुक्स दिलाई जाएँ, बुक्स के अंदर क्या पढ़ना है वो बताया जाए, उनको फ़ोन के माध्यम से फ़ोन करके उनसे पता किया जाए, उनको घर जाकर थोड़ा सा उनको बताया जाए कि भाई कैसे आप पढ़ाई करो, अपने जो भाई बहन हैं बड़ी क्लास में हैं जो पहले से पढ़ चुके हैं उनकी सहायता लेकर के।
जी जी।
और हमने ये कोशिश है कि हम सप्ताह में एक बार पूरे सोशल डिस्टेंसिंग का मास्क लगाकर पूरा एहतियात बरतें, जिससे कि भाई हमें अपने आप को महामारी से बचाना है और साथ में हमें बच्चों को मुख्य धारा में भी, शिक्षा की मुख्य धारा में भी लेके आना है। इसलिए आज हम इस सलेमपुर गांव में आए हुए हैं और हमने सभी बच्चों की नोटबुक चेक की हैं और बहुत से बच्चे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो नहीं कर रहे हैं, उनको करवाने की कोशिश कर रहे हैं।
तो सर मैं ये पूछना चाहूँगा, ये जो कोरोना वायरस पे बच्चों का जीवन स्तर पे कितना असर पड़ा सर इससे?
देखो बच्चों पे जीवन स्तर पे देखो हम बच्चे को हम बात करें तो बच्चे हमारे जो हैं आगे आने वाले हमारे भारत के निर्माता होंगे। तो यदि इस कोरोना महामारी के अंदर बच्चे नहीं पढ़ पाएंगे, ठीक से उनको शिक्षा नहीं मिल, मिल पाएगी, तो देखिए पहली बात तो यही है कि वो कुछ पीछे तो रहेंगे ही, उनका जो अधूरा ज्ञान भी रह जाएगा। दूसरा बच्चों पर एक बड़ा प्रभाव ये पड़ा है कि कोरोना महामारी की वजह से बच्चों, जो छोटे बच्चे हैं जिनका लालन पालन अभी चल रहा है, उनका वैक्सीनेशन सही समय पर नहीं हो पा रहा है। यदि आज हम पोलियो की वैक्सीनेशन नहीं होगी, यदि आज टीबी की वैक्सीनेशन नहीं होगी, टेटनस की वैक्सीनेशन नहीं होगी, तो आने वाले पाँच साल के बाद ये वो बच्चा उस महामारी से अपने आप को कैसे बचा पाएगा, ये एक बड़ा प्रभाव पड़ा है।
जी।
वैक्सीन लेट हुई सभी की।
तो साथी अध्यापक से भी बात करेंगे।
बस ये सेम ये रहे हैं।
ओके। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Jai Haryana TV चैनल को आप जो हमारे दर्शक हैं, जो एक शिक्षित बच्चों के लिए, जो बच्चों को जो महामारी है उसे उभरने का, बच्चों का भविष्य, तो डोर टू डोर कैंपेन चलाया। इन अध्यापकों को मैं सैल्यूट करता हूं। और जहां तक हमारी ये वीडियो पहुंचे तो इस वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और हर अध्यापक की भी ये भी कोशिश होनी चाहिए कि वो अपने काम में भी बरते ताकि बच्चों का भविष्य है। जय हिंद।